बश्कार दोस्तों काउगोने फैशन में आप सभी का स्वागत है हम आज तक देखते हुए आ रहे हैं कि हमने हार एक पार्ट में आपको जो है कटिंग सिखाने का कोशिश कर रहे हैं हमारे जो पार्ट जो है तो वह हैपी न्यू येर से यानि 2022 से जो हमने इसे बनाने के देखे इसमें दो प्रकार की चुडिदार होती है पहली चुडिदार होती हमारी निफे वाली और दूसरी होती बॉक्स वाली आप हम पहली जो चुडिदार है वह सिखेंगे निफे वाली चुडिदार जिसे आप बेल्ट वाली चुडिदार भी कहते हैं और दूसरी जो हम चुड़ी दार सिखेंगे तो वो चुड़ी दार हम सिखने वाले हैं box वाली चुड़ीदार तो वह आपको देखने के लिए हमारे channel को आपको subscribe करना होता है और bell icon को जो है चुड़ीदार बताएंगे तो आप जो है तो सबसे पहले इस फैब्रिक को पूरी तरह से ओपन कर दीजे तो मैंने यहां पर जो मैंने फैब्रिक लिया हुआ है इसे में पूरा ओपन कर रहा हूं तो आप जो इसे ओपन करने के बाद मुझे जो है जैसे हम रुमाल समझना है कि मुझे मेजर्मेंट किस तरह से डालना होता है तो सबसे पहले हम जो है मेजर्मेंट समझ लेते हैं यहां पर मैंने लेंट जो ली हुए है तो वह मेरी 39 इंच की है उसके बाद में मुझे जो है तो बॉटम डालना है तो मुझे 9 इंच का बॉटम डालना है उसक यहां पर आप देख सकते इतने मेजरमेंट मैंने लिये हुए और आपको भी इतने मेजरमेंट इसमें लगेंगे तो सबसे पहले हमें जो है यहां पर कॉर्णर पर आना है तो क्या पर आना हमें कॉर्णर पर आना आप देखें यहां पर जो कॉर्णर होता है ना यहां पर खिछेंगे, इहुंकि यहां पे कम होते हुए जा रहा है गश्एन सबसे पहले हमें यहां पर टालना होता है चुनई जिसे हम 66 यहां से मैं सीधा क infect का美味vention यहां से कम से करेंगे बाद तो यहां पे हो जाती 10 और जादा से जादा 20-25 इंच होता है तो मैं कॉमन जो चुनी होती वो लेता हूं और वो है मेरी 15 तो मैं 15 इंच के उपर मेजरमेंट डालने के बाद यह मैं सीधी लाइन करूँगा और इसके उपर भी मैं अपना बॉटम ही डालूँगा और यहां पर डेड़ इंच की सलाई तो अब देख पा रहा हूंगे दोनों मेजरमेंट सेम हैं और यहां पर यह लाइन भी में सीधी यहां पर खीचूगा अब यह लाइन होने के बाद मुझे डालना है लेंथ अब देखे मैं थोड़ा सा इसे नीचे लेता हूं क्योंकि लिए मुझेर मेजरमेंट डालना हूं आप मेरी लेंथ है 39 इंचीं तो आप मुझे क्या करना है से सीधा यहां पर 7 इंस माइनस करदे न है यहँए तो मेरा 32 इंच का लेंट रहेगा तो सीधा मैं यहां यहां िथा तूं पर राटब ऊर्टिकां पर मार्किं करूंगा इसमेंस किया है उसे आप उपर चोड़ वे लाइन पर यहां पो करना है इन दोनों का इस बीच दोनों का यहां पो आरा साड़े तो साड़े तेइस का अगर मैं आदा करता हूं तो मेरा हो जाएगा पाउने बारा इंच तो मैं पाउने बारा के उपर मार्किंग कर रहा हूं यह मेरा सेंटर बनेगा इन दोनों का लेकिन मुझे घुटना जो होता है तो थोड़ा उपर लेना यानि लगबग मैं दो इंच भी से उपर लोंगा और यहां पे करूँगा गटने का मार्किंग यहां पर गुटने का मार्किंग हो गाए में किन में घुटना कितना लिय out six फो Bene कारेंगे और आगे डेनां और देख सकते हैं यहां पे align हमने कर लिए हैं अब हमें आना है सी उसलीन отс Might के बाद दो की यह हमारा पूरा सीट टेक्पांद睛 के इससीट करीं लिए कि आप क्या करेंगे 6 इन्च ऐड करेंगे कितने इंच एल करेंगे tuhyeu गाइक टूगा कितना हमारा होगा यहां पर 58 ऑक कितना होगा इंच जादा यहां पर भी हम वहीं मार्किंग करेंगे और यह लाइन देंगे सीधी यहां पर देखे हम इसके अंदर ज्यादा चूर नहीं लाएने वाले हैं इसलिए हम यहां पर डेड़ इंच लेंगे यानि एक इंच है हम इसमें लूजिंग ले रहे और बाकी का जो आएगा तो वो हमारा आदा इंच का सिलाय आएगा तो कुल मिला के हमने यहां पर डेड़ लेकिन आ हुआ तो देखे आभ हमें क्या करना यहां पर इस लाइन को किच लेना है तो हमारी जो है हमेशा आपको अगर चुडी दार बना नहीं इस तरह कि आपको सेब की सब्स्क्राइब लगती है यहां पर में इस लाइन को खीच़ओंगा और दूसरे भी लाइन को मैं यहां से आ लेना है और कट करने के बाद एक इस तरह से दिखता है हम आपको दिखाएंगे कि कि अ है कि अ हुआ कि आ है कि आधाधा कि कि यहाँ पर जो है हमने इस है चुड़ीदार को यहां पे लगएगा चुन एक पीड हम सॉइप में रखने हैं से हमारा नेफ़ा निकलेगा रखनेगा तो हमें एक पार्ट को यहां पेर जोइन देना है और दुसरे को काफी कम जॉइन मिल रहा आपको, तो अब हम क्या करेंगे इसे, यहाँ पर इस तरह से रखेंगी, यह किनारी के ओपर किनारी, अब देख पा रहे होगे, यहाँ पर जो है हमारे किनारी हैं, तो इस किनारी को हम रखेंगे, यहाँ पर इस तरह से, अदाइज फ तो ये हमारी मार्किंग हो गयी हम यहां से इसे कट करेंगी यहां से हम क्या करेंगी से सिधा करने तो अब देख पार हो गयां पे इसकली को हमने निकाला हुआ ही यह हमारा जॉइंड है तो आप इसमें क्या हो जाता है कि कभी भी हम अगर इसे stitch करते हैं तो हमें यहां पर हमेशा problem आ जाता है आसन में एक तो आप उसे थोड़ा normally save दे सकते हैं या दूसरा आपके पास option यह है कि आप इसे कली लगा सकते हो तो आप यह कली निकालेंगे कैसे यह हम यहां पर समझ ल होना है यहां पर जो हमने आसन का measurement लिया है देख सकते हैं यहां से यहां तक तो हमारा सब्सक्राइब कितना तो लगबग यह हैं नव इंच तो नव में से हम दो इंच कम करेंगे यानि साथ तो सीधा यहां से हम 7 इंच के उपर मार्किंग करेंगे और यहां पर थोड़ा सा आप ये अपके दिमाग में सवाल आ रहा हूंगा कि सर यहां पर हम कितना लिए तो हम बताते आपको कि यहां पर कभी भी आप लेंगे ढाई तक अब दो भी रख सकते हैं लेकिन आपको ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है आपको नॉर्मली इसे रखना होता है और यहां से हम हमें राउंड किया है तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारी बन गई यह कली आप आपको इसे हम स्टीच कैसे करते हैं वह भी हम आपको समझाएंगे तो उसके लिए आपको जो है कंटिन्यो हमारे जो है चाइनल पर रहना होता है तो आपको कटिंग के साथ हम स्टीचिशि तुझ लिया था कि हमें निफ violent हमने क्या बताया ता और को 42 हमारा माँफ हेश सीट का उसमें हचे इन्च प्लस करेंगे तो यह होगा हमारा फोटी-ईट इंच तो आप आपको दीधोटी-ईट और करना यानि आदा कर से दो फोटी-ट江 आदा करिंगे हम तो कितना होगा हमारा तो यहां पर तो हम ढलेंगे यहां पर 24 का मेजरमेंट आप देखें 24 इंच यह होता है हमारा आदा इसमें हमें इक इंच की लगेगी तो हम सिधा इस तरह से नाइन का मार्किंग करते भी चले जाएंगे और आप हमीहाँ पर इसए काटेंगे तो यहाँ पर काटने के लिए जह अब जो मार्किंग किया हुआ ह dengy आप अंदर से नहीं काटने वाले और यह हम सीदा किसे खट कर लें तो आप देख सकते हैं यहां पर हमने निकालाए नेफा यह हमने निकालाए आसन का जो मैने होता है वो और यह हो गए हमारी पूरी तरह से चुड़िदार कटिंग तो आप इसी तरह से वीडियो देखने के लिए आप जो है सब्सक्राइब किए चाइनल को और नेक्स्ट स्टेप बाइस स्टेप सिकाते वे चले जाने वाले एक होगा कुर्ती एक होगा सलवार इसी तरह से हमारे सभी पार्ट आपको मिलते वे चले जाएंगे अगर आपको इससे भी हवर अच्छे-च्छे कोई वीडियो चाहिए होते हैं तो आप जो है आप कमेंड में लिख सक पर है और वो जो है मैं कोशिश करूँगा आपको उसका फीडियो डालने का